इंडिया के थेरोवनंद पोरम में विष्णुजी का एक अद्भुद मंदर है जो कि दुनिया का सबसे अमीर मंदर भी है इस मंदर का नाम है श्री पद्मनाब स्वामी मंदर ये मंदर फिलहाल एक ट्रस्ट चलाता है जो कि तरवंको राजगराने का है ये मंदर अपने सीक् पिर तहकानों के लिए फेमस है इस मंदर में आठ तहकाने है ये सबी तहकाने मंदर के बीच में विष्णुजी की मूर्ती के नीचे हैं 2011 में सुप्रीम कोड के ओर्डर से साथ लोगों की कमीटी बनाए गई और 30 जून 2011 में ये तहकाने खुले गए कमीटी ने इन तहकानों को A से G तक नाम दिया यानि की A, B, C, D, E, F, G कमीटी ने जब ये तहकाने खुले तो उन्हें जमीन से लगबख 20 फीट नीचे इन तहकानों में मिला क्या लगबख सवा लाग करोड का खजाना इस खजाने में कई बेशकिमती चीजे मिली जैसे 18 फीट लंबा हीरो का हार, 500 किलो की जूलरी, सोने के बरतन, पुराने हतियार, सोने की मूर्तियां, सोने के सिक्कों से भरे बैक्स जिन में नेपोलियन और इटालियन सिक्के भी हैं इन सब के साथ पदमनाब स्वामी दुनिया का सबसे अमीर मंदिर बन गया कमीटी को ये खजाना निकालने में 12 दिन लग गए इन 8 तहकानों में से अभी तक सिर्फ 5 ही खोले गए हैं और CDEF तहकाने मंदिर के पुजारियों की कस्टेडी में हैं और हर साल करीब 8 बार इन ही खोला जाता है और इन में जमा की हुई चीजों को मंदिर की सेरिमिनी में यूज क्या जाता है लेकिन B नाम का तहकाना सदियों से नहीं खोला गया जब सुप्रीम कोर्ट की अपॉइन की हुई कमीटी ने इस तहकाने का मेटल का बना हुआ दर्वाजा तोड़ा तो उन्हें इसके पीछे एक लकड़ी का दर्वाजा मिला फिर जब ये लकड़ी का दर्वाजा तोड़ा गया तो इसके पीछे एक और लोहे का दर्वाजा मिला लेकिन ये दर्वाजा तोड़ने से पहले ही त्रवंकोर राजघराने ने ये दर्वाजा ना तोड़ने के लिए सुप्रीम कोर्ट से स्टेय ले लिया G और H तैखाने कई सेंचुरी से बन हैं लेकिन उन्हें 28 सदी में खोला जा चुका है और उनमें भी किम्ती चीज़े ही हैं लेकिन सबसे important और सबसे main तैखाना भी है मंदिर के trust और इंडिया के बड़े astrologers की माने तो ये तैखाना खोलना बहुत रिस्की और dangerous हो सकता है इस तैखाने के gate पर दो साप बने हुए हैं और इस gate पर कोई भी nutball नहीं है चौकाने वाली बात है कि इस दर्वाजे के अंदर से सापों के फुफकाने के आवाज आती है कहा जाता है कि इस दर्वाजे को नाक बंधम नाम के मंतर से सील किया हुआ है और इसको एक सिर्द पुरुष ने 16th century में सील किया था और कहते हैं कि ये दर्वाजा सिर्फ किसी बड़े विद्वान सादू से ही खुल सकता है जो गरूड मंतर पढ़के इस नाक बंधम को तोड़ेगा अभी तक कई सादू है पर किसी से भी दर्वाजा नहीं खुला कहते हैं कि अगर किसी इंसान ने गलत तरीके से दर्वाजा खुला तो वो सिर्फ अपने विनाश को ही नोता देगा और तो और ये भी कहा जाता है कि इस थहकाने के अंदर एक सीक्रिट थहकाना है जो कि सोने की मोटी दिवारों से बना हुआ है जिसके अंदर दुनिया का सबसे बड़ा ख़जाना है आज की तारीक में श्री पद्मनाब स्वामी मंदर वन अप दो मोस्ट प्रोटेक्टेड जगव में से एक है जहां करीब दो सो गार्ड्स हत्यारों के साथ मंदर की रक्षा कर रहे हैं इस मंदर के ख़जाने से पता चलता है कि हमारे इंडिया को सोने की चेडिया ऐसे ही नहीं कहा करते थे अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और हमें नीचे कॉमेंस हों बताइए और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के लिए यहां क्लिक करें थांक यू